नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई कि केंद्रीय कर्मचारियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारी जो 18 महीने के डीए एरियर का इंतजार लंबे समय से कर रहे थे, उनका लंबा इंतजार अब पूरा होने वाला है। अब मार्च में होने वाली कैबिनेट बैठक में वो इंतज़ार पूरा हो जाएगा। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच सके। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, यदि आप भी केंद्रीय कर्मचारी है या फिर आपके घर में कोई केंद्रीय कर्मचारी है तो आपको लेकर भारत सरकार की तरफ से बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। जैसा कि केंद्रीय कर्मचारी काफ़ी लंबे समय से महंगाई भत्ते की बढ़ोतरी और 18 महीने का रुका हुआ डीए की मांग कर रहे हैं, जिस पर सरकार का अभी तक कोई फैसला नहीं आया। लेकिन इस पर जोर देते हुए कर्मचारी संघ और जेसीएम के राष्ट्रीय परिषद का कहना है कि केंद्रीय कर्मचारियों को मांग को लेकर अब जल्द ही कोई फैसला लिया जाएगा। उनकी रुकी हुई 18 महीने के डीए एरियर का पैसा और डीए अलाउंस में बढ़ोतरी की घोषणा की जाएगी। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारी काफ़ी लंबे समय से महंगाई भत्ता और डीए एरियर के पैसे की जो रुका हुआ है ना मिलने के कारण राज्य कर्मचारियों की यूनियन और पेंशनरों ने भी आंदोलन जारी करने की धमकी दे दी है। जैसा कि सरकार या नहीं चाहती है कि क्योंकि 2024 में लोकसभा का चुनाव होने वाला है, ऐसे में अशांति फैले, इसलिए सरकार डीए अलाउंस में 4% की बढ़ोतरी के साथ डीए एरियर का भी पैसा देने के लिए मार्च में केंद्रीय कर्मचारी की मीटिंग के दौरान इस मुद्दे पर बात की जाएगी। लेकिन जेसीएम ने कैबिनेट सचिव को पत्र लिखकर इस मुद्दे पर फिर से एक बार चर्चा करने की अपील की है, जिसके लिए सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी का हवाला देते हुए केंद्रीय कर्मचारियों की ड्यूटी के पैसा नहीं रोका जाएगा। दोस्तों, कोरोना महामारी के दौरान आर्थिक स्थिति काफ़ी कमजोर होने के कारण भारत सरकार की तरफ से केंद्रीय कर्मचारियों को जनवरी 2020 से जून 2021 तक महंगाई भत्ता बंद कर दिया गया था और साथ ही उनके डीए का पैसा भी नहीं बढ़ाया गया। लेकिन अब अर्थव्यवस्था पटड़ी पर आ चुकी है। ऐसे में सभी केंद्रीय कर्मचारी डीए बढ़ोतरी के साथ भी एरियर की भी मांग कर रहे हैं, जो कि मार्च की केंद्रीय कैबिनेट बैठक में जिस पर फैसला लिया जा सकता है। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारी और पेंशनरों ने डीए एरियर की पैसे के लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से पत्र लिखकर अपने रुके हुए पैसे को दिलाने की मांग की है। डेढ़ साल का महंगाई भत्ते के साथ 18 महीने का डीए एरियर को लेकर केंद्रीय कर्मचारी चाहते हैं कि जल्द ही इस समस्या का समाधान हो। दोस्तों, इसको लेकर नवंबर में कैबिनेट सचिव के साथ बैठक हुई थी, लेकिन उस पर कोई भी फैसला नहीं लिया गया।
दोस्तों, national council of JCM staff सचिव शिव गोपाल मिश्रा के मुताबिक केंद्रीय कर्मचारियों को अलग अलग पे ग्रेड के अनुसार अलग अलग एरियर का पैसा मिलेगा। पहले बल पर केंद्रीय कर्मचारियों को डीए एरियर ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये से लेकर सैंतीस हज़ार पाँच सौ चौवन रुपये के बीच में मिलेगा। वही लेवल तेरह बेसिक पे स्केल एक लाख तेईस हज़ार सौ रुपये से लेकर दो लाख पंद्रह हज़ार नौ सौ रुपये और लेवल चौदह के कर्मचारी एरियर एक लाख चौवालीस हज़ार दो सौ रुपये से लेकर दो लाख अठारह हज़ार के बीच में हो सकता है। फिलहाल सरकार इस पर अभी अपना निर्णय बदल भी सकती है। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारियों को भारत सरकार के हिसाब से पे मैट्रिक्स के न्यूनतम वेतन अठारह हज़ार रुपये के अनुसार बकाया के रूप में ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये, मतलब कि पहले चार हज़ार तीन सौ बीस, फिर तीन हज़ार दो सौ चालीस, फिर चार हज़ार तीन सौ बीस रुपये, मतलब ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये मिलेंगे, जिनमें जनवरी दो हज़ार बीस के तिरालीस चौबीस रुपये व जून दो हज़ार बीस के तीन हज़ार दो सौ चालीस रुपये, जनवरी दो हज़ार इक्कीस के चार हज़ार तीन सौ बीस रुपये शामिल होंगे, जो जल्द ही मार्च की बैठक के बाद जारी कर दिए जाएंगे। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।